Hello dear student, welcome to CBSE Academy Plus. Dear student, अगर आप बीए में हो, चाहे आप बीएससी में हो, चाहे आप इंजीनियरिंग कर रहे हो, अगर आप मैथ से कर रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, जो कि ये कैलकुलस का जो पार्ट है हमारा indeterminate form. तो यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे, हम बेसिक से बेसिक देखेंगे और हाई से हाई देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों, अगर आपको किसी स्पेसिफिक चैप्टर पे वीडियो बनवाने हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, या डिस्क्रिप्शन लिंक में आपको Whatsaap Number रहेंगे, टेलीग्राम ग्रुप रहेंगे, आप वहां से कनेक्ट होकर बताइएगा कि आपको किस चैप्टर पर चाहिए। तो चलिए हम इससे स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, इसके जो बेसिक नॉलेज रिक्वायर हैं, जैसे कि इलेवन ट्वेल्थ के अदर अदर जो बाहर से भी हैं कुछ बेसिक नॉलेज, वो हम आपको बताएंगे। आप प्लीज़ पूरा वीडियो ये देखिए। तो पहला तो हम लिमिट का नोटेशन देखेंगे। तो आपको दिख रहा होगा कि limit x tending to a, limit x tending to a f x, f x क्या होता है, फंक्शन होता है। तो इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो कुछ हमारा इस तरह से आएगा, लिमिटिंग वैल्यू ये होंगे जो, तो इससे हमें मतलब नहीं है, ये हमारा नोटेशन है, ये इंपॉर्टेंट है। अगर ऐसे ही एन फंक्शन है तो इस तरह से हम डिनोट कर सकते हैं। तो ये हमारा तो हो गया नोटेशन। अब हम आइए देखते हैं कि इसकी प्रॉपर्टीज़ क्या है लिमिट के। दोस्तों, हम indeterminate form, इनडिटर्मिनेट जो फॉर्म है उसमें जो फॉर्मूले लगेंगे पहले वो हम डिस्कस करेंगे, उसके बाद हम indeterminate form चैप्टर पढ़ना स्टार्ट करेंगे। अब प्रॉपर्टी ऑफ लिमिट क्या है, आप देखिए कि पहला इसमें जो है हमारा सम रूल। अब सम रूल चाहे वो सब्ट्रैक्शन का हो चाहे वो एडिशन का हो, ये फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन वो सम रूल है। अब हम बड़े क्लास में आ चुके हैं, सम का मतलब ये नहीं होता है कि आपका जो है कि हम प्लस प्लस ही मतलब होता है सम का मतलब एडिशन, नहीं दोस्तों, सब्ट्रैक्शन मतलब ये जो नेगेटिव है ना, इसका भी हम नेगेटिव का भी ऐड हम कर सकते हैं। जैसे minus five plus minus six add किया ना तो क्या है माइनस इलेवन, तो इस तरह से आया, मतलब हम ऐड कर सकते हैं। तो आप कंफ्यूज ना होइएगा सम। तो ये limit x tending to ये ए एफ एक्स प्लस, एक बार में एक ही लीजिएगा जी एक्स, ये हमारा फंक्शन है। मैं आपको सब्ट्रैक्शन एंड एडिशन एक ही में समझाना चाहता था। अब आप देखो, अगर ये एडिशन में है या सब्ट्रैक्शन के रूप में है तो हम इसे अलग-अलग लिख सकते हैं बहुत ही ईजिली, ताकि हमें सॉल्व करने में ईजी हो। इसका एक्सटेंड फॉर्म इतना लंबा तो क्वेश्चन नहीं रहता है, फिर भी हम जान लेते हैं किस तरह से इसका प्रॉपर्टी होता है, होता है कि limit x tending to a f f one x, मतलब ये पहला फंक्शन है प्लस दूसरा फंक्शन का एडिशन प्लस जो एन फंक्शन है हमारा उसका एडिशन। तो इस तरह से हम इनको भी अलग-अलग बहुत आसानी से लिख सकते हैं, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। अब हमारा नेक्स्ट जो है अभी ये दोस्तों जो प्रॉपर्टी है ना बहुत इंपॉर्टेंट है, आगे कुछ प्रॉपर्टी हैं, ये तो आपको इलेवेंथ वगैरह में भी ये प्रॉपर्टी पढ़ते हैं, लेकिन कुछ लोग होते हैं जो नहीं जानते हैं, उन लोगों के लिए भी ये बेहतर रहेगा। अब देखिए कांस्टेंट फंक्शन, भाई कांस्टेंट फंक्शन क्या होता है या कांस्टेंट मल्टीपल रूल, इसमें क्या होता है कि दोस्तों अगर लिमिट कांस्टेंट का अगर लिमिट आप ले रहे हो तो उस पर कोई चेंज नहीं आता है, सेम वही रहता है। जैसे टू का लिमिट सेम वही टू ही रहेगा, तो कोई है कि नहीं। अब यहाँ पर देखो अगर किसी फंक्शन के साथ कांस्टेंट है तो उसे हम सिंपली बाहर बाहर लिख सकते हैं सिंपली। अगर आगे क्वेश्चंस में मिलते हैं तो हम कांस्टेंट का तो सिंपल कांस्टेंट ही रहता है, अगर किसी के साथ कांस्टेंट का मल्टीप्लाई है तो हम बाहर लिख लेंगे। अब आइए प्रोडक्ट रूल क्या होता है। प्रोडक्ट रूल हमारा बेसिकली बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए limit x tending to a f x into g x, तो इस तरह से हम इन्हें भी अलग अलग लिख सकते हैं। Okay, if they are exist, अगर ये ऐसा नहीं कि जी एक्स हमारा जीरो हो तब भी एग्जिस्ट करेगा, नहीं, अगर अगर कोई जीरो से मल्टीप्लाई करोगे तो कहाँ एग्जिस्ट करेगा, लेकिन अगर आप देखते हो अगर दोनों एग्जिस्ट कर रहे हैं तो आप मल्टीप्लाई कर सकते हो। ऐसे ही एक्स, एक्स का इसका भी एक्सटेंड फॉर्म है कि आ, कई फंक्शन ऐसे रहे मल्टीप्लाई के रूप में, तो आप ऐसे सिंपली इस तरह से आप लिख सकते हो अलग अलग इन सबको। ओके, तो आ, ये इतने फॉर्मूले तो आप ऑलरेडी जानते हो, लेकिन नेक्स्ट जो फॉर्मूले हैं आइए देखते हैं वो किस तरह से हैं। अब क्वोशेंट रूल क्या होता है, इसमें तो बच्चे बहुत कंफ्यूज रहते हैं कि क्वोशेंट रूल क्या होता है, इसमें क्या अप्लाई होता है। यस, अप्लाई होता है दोस्तों। क्वोशेंट रूल जो होता है हमारा बेसिकली देखिए limit x tending to a f x upon g x, ये हमारा कोई दो फंक्शन है तो हम इसे इस तरह से लिख सकते हैं अलग अलग, ऊपर limit x tending to a f x, limit x tending to a g x, तो इस तरह से आप लिख सकते हो। अगर ये एग्जिस्ट करेगा तब दोस्तों, चाहे मल्टीप्लाई में हो चाहे किसी में, अगर ये सब एग्जिस्ट, अगर नीचे वाला यहाँ पर एग्जिस्ट करेगा, ऊपर जीरो हो तो कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन नीचे जीरो हो जाएगा, नीचे जीरो हो जाएगा तो one upon zero equal to infinite, फिर वही indeterminate form बन जाएगा। फॉर्मूले दोस्तों एग्जिस्ट ही नहीं करेंगे फिर, तो आपको ये जीरो नहीं होना चाहिए, है कि नहीं। अब आइए नेक्स्ट पावर रूल। भाई पावर रूल ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, जो हमारा पावर रूल है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे इस पे, जो कि देखो limit x tending to a f x का पावर पी है, तो दोस्तों लिमिट का एक इतना बेहतरीन प्रॉपर्टीज़ है कि ये आप देखोगे ना limit x tending to a f x का होल पावर ये हो जाता है, फिर आप लिमिट रख के वैल्यू निकाल लोगे। ये एनी रियल नंबर होगा, रियल नंबर क्या होता है आपको पता है, है कि नहीं।
अब आप देखो लिमिट ऑफ एक्सपोनेंशियल फंक्शन, इसका भी मोस्ट इंपॉर्टेंट ये प्रॉपर्टी है कि अगर लिमिट एक्स टेंडिंग टू ए है, ई पावर, ये ई है दोस्तों, ई पावर एफ एक्स, फिर हम इन्हें हम लिख क्या सकते हैं, limit x tending to a e power f x. देखो ई पावर लिमिट, ये जो लिमिट है ना पार्ट, ये ऊपर चला जाता है, limit x tending to a f x. दोस्तों हर जगह लिमिट कहाँ जाना चाहेगा, वो अपने फंक्शन के पास जाना चाहेगा, चाहेगा हमेशा। ओके, तो इस तरह से वेयर ई क्या है, ई बेस है, जैसे लॉग वगैरह में देखते हो ना लॉग ई, तो ई यहाँ पर बेस है जो कि जीरो से बड़ा है, जीरो से बड़ा है। क्योंकि क्यों जीरो से बड़ा लिया जाता है, क्योंकि आपको पता है कि माइनस वाले का चाहे हम रूट करें ये एग्जिस्ट नहीं करता है भाई। Any real number one by two भी तो रियल नंबर है, अगर मैं minus one power one by two करता हूँ तो एग्जिस्ट नहीं करता है ना, कॉम्प्लेक्स नंबर बन जाता है। ओके, तो अब आइए, इसलिए हम पॉजिटिव लेते हैं और इसका कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। अब यहाँ पर limit of logarithm of a function, जो हमारा लॉगरिथम फंक्शन होते हैं उनका लिमिट क्या होता है, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। इस पे बहुत सारे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे इस पर। Log x tending to a log e जो कि हमारा ए बेस है हमारा, log f x base e, log f x base e, तो इस तरह से है। और लिमिट बाहर है तो मैंने बोला ना लिमिट हमेशा कहाँ जाना चाहेगा, फंक्शन के पास, ये ध्यान में रहे। तो लॉग जो कि हमारा limit x tending to a f x base e ये रहेगा। आप कैसे भी पढ़ सकते हो, आपको अगर जैसे अच्छा लगे, है कि नहीं। यहाँ पर भी ई जीरो से बड़ा ही होगा, तो इस तरह से इसका प्रॉपर्टी है, आप देखेंगे। और यहाँ पर सम इंपॉर्टेंट जो कि आपको वहाँ पर लगते हैं फॉर्मूले, जैसे कि लॉग वन की वैल्यू जीरो, ये आपको पता होना चाहिए बेसिकली। और यहाँ पर देखो log e base e, log e e या हम लॉग ई बेस ई बोलें, इसका वैल्यू वन होता है। और लॉग जो हमारा इनफाइनाइट है इसका वैल्यू इनफाइनाइट होता है, लॉग जीरो का वैल्यू माइनस इनफाइनाइट होता है, और ई पावर माइनस इनफाइनाइट का मतलब जीरो होता है, ई पावर इनफाइनाइट मतलब इनफाइनाइट होता है। तो इस तरह से आप इन्हें देख लेंगे। आपको नेक्स्ट वीडियो में जो है कि इनडिटर्मिनेट, इनडिटर्मिनेट जो फॉर्म होता है उसकी क्या प्रॉपर्टीज़ हैं स्पेसिफिक, ये तो अभी हम लिमिट के प्रॉपर्टीज़ देखे हैं। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। दोस्तों आप अपना सपोर्ट ऐसे ही बनाए रखें, आपको हम बेहतरीन क्वालिटी प्रोवाइड करेंगे। ओके, तो आपको ये टेंशन नहीं लेना है कि आप किस कॉलेज से हो, आपको कॉन्सेप्ट आना चाहिए, आपको कॉन्सेप्ट ही मैटर करता है हर जगह। तो आई होप आपको अच्छा लगा होगा। थैंक यू दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं हम आपसे।